सुखी वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए कुछ वास्तु टिप्स बताए गए हैं। यदि इनका पालन किया जाए तो वैवाहिक जीवन सुखी रह सकता है। चलिए इनके बारे में बातें करते हैं। नंबर वन, शयन कक्ष की खिड़की। शयन कक्ष में खिड़की होनी चाहिए, इससे दंपति के बीच तनाव कम होता है और रिश्ते में आपसी प्यार बना रहता है। आईना, शयन कक्ष में दर्पण लगाना वस्तु की दृष्टि से अच्छा एवं उचित माना जाता है। इससे पति पत्नी के बीच की दूरियाँ कम होती है और उनके बीच प्यार बढ़ता है। इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से दूरी, यानी शयन कक्ष में कभी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण न रखें, क्योंकि वास्तु के अनुसार इसे सकारात्मक ऊर्जा कम होती है और इसका असर रिश्ते पर पड़ता है। नेक्स्ट है, थिसिल ना रखे। अपने शयन कक्ष में कभी भी मरे हुए और कांटेदार पौधे ना रखे, इससे पति पत्नी के बीच तनाव बढ़ता है। अब चलिए सोने के लिए अच्छी जगह। पत्नी को हमेशा पति के बाईं ओर सोना चाहिए, बड़े तकिए का इस्तेमाल करना चाहिए, इससे उनके बीच आपसी प्रेम बढ़ता है। अब रंगों के बारे में बताया है, सही रंगों का प्रयोग करें। जिस कमरे में पति पत्नी सोते हैं वह उस कमरे का हल्का रंग गुलाबी, हल्का हरा और कभी गहरे रंगों का प्रयोग ना करें। हल्का गुलाबी और हल्का हरा रंग सुखद का प्रतीक माना गया है। ये रंग तनाव को कम करने में मदद करते हैं और पार्टनर को करीब लाते हैं। शयन कक्ष में देवी देवताओं की तस्वीर न लगाए। जिस कमरे में पति पत्नी सोते हैं उस कमरे में देवी देवताओं की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। जोड़े को अपने पैरों की ओर बहते हुए पानी की एक बड़ी तस्वीर लगानी चाहिए। मनी प्लांट रखे। वास्तु के अनुसार मनी प्लांट रखना शुभ माना जाता है, क्योंकि यह शुक्र ग्रह का प्रतीक होता है। इस प्रकार पति पत्नी के बीच मधुर संबंध होते हैं और उनके बीच आपसी प्यार बढ़ता है। तो ये थे वास्तु के कुछ सुखी वैवाहिक जीवन के टिप्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट मोटिवेशनल वीडियो में। Till then okay, bye bye.